आज हमसब यहां पर अルクा σिनमा की बाहर सुपरस्टार यूबी की नई फिल्म Love and Rain के प्रेमियर शो के लिए खटता हुए है अंदर शो का प्रेमियर चल रहा है और सुपरस्टार यूवी ही यहां पर फिल्म देखने के लिए आय हुए है यूवी पहले ऐसे सूपरस्टार है जिन्होंने लगातार दस फिल्में हिट दी है उनकी पिश्वी फिल्म मौपती की राहे ने तो बॉक्स ओफिस पर दो मचा कर रख दी थी और हम सबको यही उमीद है कि उनकी नई फिल्म भी काम्याबी की शुकरों को छूले यहां पर इतने भारी बारिश होने के बावजोद भी फिर कम नहीं हो रही है यूवी की एक चलक पाने के लिए लोगों का उस्सा नहीं समा रहा है इन्हें इंतजार है अपने दिल के टुकडे यूवी का जो आप किसी वी वक्त बाहरा सकता है क्योंकि हमें अभी अभी खबर मिली है कि प्रीमियर शो खत्म हो चुका है और ये देखें यूवी बाहर आ रहे हैं देखें इन्होंने जो काला सूट पैना है वो खास प्रीमियर के लिए लंदन से बनवाया गया है दोस्तों याद रखेगा इस प्रीमियर का पहला टेलीकास्ट हमारी समाचार टीवी पर पहले दिखाया जाएगा आएए अब हम बात करते हैं यूवी से ए राज मीडिया को आने दो यूवी जी इस नई फिल्म से आपको क्या उमीदे हैं एक नई फिल्म से एक्टर को वही उमीदे होती है जो एक दोले को नई नई दोलन से होती है और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये नई फिल्म मेरी जिंदगी में नई उमीदे और नई खोशिया लेकर आईगी सुनुनेमें आया कि आपकी पहली भीवी मानेतभ ने आपको कोर्ट में गशीतने की profit clericum le de拏 come तोचोंज सक्टेजे यूमी! यूवी! मॉवी! यूवी का जब यूवी! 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 अजुश को जब यूवी? यूवी! यूवी! अबलेस पुर्ण है! यूवी! EMBULLESS! Excuse me! Excuse me! Excuse me! Excuse my side. Hello? Yeah, please ask. Are we still in hospital? Yeah. What is the situation you get so much, I'll tell you. Yeah, ma, I take care. आज वो शूट पर नहीं आ सकते, आपको शूट उनके बिना करने पड़ेगी. सुपरी, सेवा पाल, प्लीज मेरे पत्ती को बचा दो. मैं इसके मेरा नहीं जी पाऊँगे. संफालो अपनी आपको. दोक्टर. मैं दोक्टर. नहीं, नहीं, प्लीज, ऐसा मत कहिए, डोक्टर. डोक्टर, प्लीज, कहिए कि यह जूट है. आप लोगों नोने यहां लाने में बहुत देर कर दी. इतना मैसिव हाट अटेक्ट था. आपको, कि मैं कुछ नहीं कर सकता. पालो, मुझे आपको. प्लीज, प्लीज. जयाके अजीवों गरीब तरीके निकालते हैं, आजकर यह खुनी भी मासुमनों की जान लेने के लिए. ज़्या, ज़्या, मेरी मदद कीजिए. इस वेरी अजिन. क्या बते, कौन है आप? और इतनी गबराई हुई क्यों है? सु मेरे नाम माननेता है, मैं मशूर हैं तर यूवी की पहली पत्नी हूँ. यूवी? जिनकी कल रहा दिल का दौरा पढ़ने से मौत हो गई? कोई दिल का दौरा नहीं पढ़ा है. इस अ मुर्डर, खून हुआ है उनका. वट? यूवी का खून हुआ है? यूवी को दौरा नहीं हुआ है. क्यूंकि कुछ दिनों से कोई फैन यूवी को दंकी बरे ख़त बेच रहा था. तर आम शौर ये काम हुसी का ही है. हमने तो सुना है कि आपने यूवी पे कोर्ट में केस कर दिया है. और वो भी सिर्फ इस लिये. कि उसने आपको डिवोस्त दिया. लेकिन उतनी दौलत नहीं दी जितनी आपको चाहिए थी. हाँ, ये बात सही है. लेकिन हमने बात्चेत करके ये माम्रा सुलजा लिया था. और अब मेरे दिल में यूवी के लिए कोई मैल नहीं है. अब यूवी तो इस दुनिया में रहे लही है. तो ये ऐसा थो नहीं कि दौलत और जायदात के लिए आप नहीं… ये क्या कह रहे है, सरा? अगर मैने यूवी को मारा होता, तो क्या मैं आपके पास आती? और यूवी की मौत के बाद, अब सारी दौलत उसकी पत्नी अर्पिता की है. मेरा कुछ भी नहीं है. तो आपको लगता है कि ये खून अर्पिता नहीं किया? खून किस ने किया है मुझे नहीं पता. मुझे सिफ इतना पता है कि खून हुआ है. और अगर आप लोगों ने जल्दी से कोई आक्षिन नहीं लिया, तो वो लोग यूवी का अंतिम संस्कार कर देंगे, सर्थ. सबादो अपने अपको. पजिए, पजिए. अर्पिता. तेरी हिम्मत कैसे हुए आने की? अर्पिता, प्लीज, कम से कब आज के दिन तो तमाशा मत करो. मैं कर यहूँ, तमाशा. तमाशा करने की आदत तुम्हे है. जीते जी तुम मेरे पती को चैन से रहने नहीं दिया. अब क्या मानने की बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ोगी तम? अर्पिता, यह बात मत भूलो. कि यूवी तुमसे पहले मेरे पती थे. और मुझे भी यहां मौजुत रहने का पूरा हक है. और उन्हें इंसाफ दिलाने का भी. इंसाफ? कैसा इंसाफ? मानिताई जी का कहना है कि मिस्टर यूवी का खून हुआ था. खून? लेकिन यह कैसे हो सकता है? मिस्टर यूवी को तो हम सब के सामने दिल का दौरा पड़ा है. यकीन नहीं हो रहा मुझे. मुझे यह तो बता था कि तुम चीप पबलिसिटी के लिए कुछ भी कर सकती हो. लेकिन यूवी की मौत का भी मजाग बना दिया तुमने? यह मजाग नहीं है. सच्चाई है, सच्चाई. और यहां बैठे जितने लोग यूवी से सच में प्यार करते थे, वो सब लोग यही चाहेंगे, कि यूवी के कातल को सक्ट से सक्ट सजा मिले. कौन है यूवी साब का खुनी? यही पता लगाने के लिए तो CID यहां आई है. प्लीज, आप लोग को जो भी पता करना है, यूवी के अंतिम संसकार के बात करना. मैंनी चाहती कि यूवी के अंतिम विधी में कोई भी रुकावटा है. सॉरी अर्पिताजी, अंतिम संसकार नहीं होगा. तब तक नहीं होगा जब तक हमें मिस्टर यूवी की मौत का असली कारण नहीं पता चल जाता. जो उनको हाट अटाग आया या फिर उनकी हत्या की गई? और कैसे बता करेंगे आप? उनका पोस्ट मॉटम करना होगा. नहीं, बिल्कुल नहीं. मैं आप लोगो यूवी के लाश के साथ कोई चीरफाट करने नहीं दूगी. क्यों? कहीं यूवी के खुण में तुम्हारा हाथ तो नहीं है? देखिए, मैडम, आप अंदर आइए. मैं आपसे कह रही हुए. इस औरत की बात अपर बिल्कुल विश्वास मत करना. किसी की संगी नहीं. अप अंदर चलिए. ठांक्स, ओफिसर. मेरी बात का विश्वास करने के लिए. मिस्टर यूवी का खून हुआ है. इस बात पर हमें तब तक विश्वास नहीं होगा. जब तक डॉक्टर साडूम के खुद महीं कहते हैं. इस यूवी की मौत, दिल का दौरा पढ़ने के वज़े से हुई है. क्या? आप यही कह रहे हैं कि यूवी की मौतिल का दौरा पढ़ने से हुई है? देखे मैडम, मैं जो कुछ भी कहता हूँ, वो साइंस पर बेस होता है. अब ऐसे ही किसी का दिल रखने के लिए मैं सच को जूट में तो नहीं बदल सकता. सच तो यह है कि यूवी का खून हुआ है. चाया आप लोग माने या ना माने. देखा सर आपने, अभी मैं इसकी कलेजे को बिल्कुल थंड़क नहीं पूची. यूवी की नाच्रल डट को भी खून का रूब देना चाहती है. क्यो मानेता जी? यूवी की अजेंडा है आपका जो एक नाच्रल डट को आप खून साबित करना चाहरी है. सर, इसमें मेरा की अजेंडा होगा. मैं तो सिर्फ यहीं चाहती हूँ कि यूवी की कातल को सजा मिले. बाद, और क्या. खूनी को तो सजा मिले की मानने था जब खून हुआ होगा. सारों के साब तो गयरेंगे खून हुआ है नहीं? एक मिनट, एक मिनट. मैंने ऐसा कब कर? अभी आपने कहा ना? नहीं, नहीं. मैंने दरसल अभी यह कहा कि इस यूवी की मौत दिल का दौरा पढ़ने के वज़ेसे हो, नहीं? तो तो उसका मतलब यह हुआ ना, कि यूवी का कुन नहीं वा है? नहीं, जरूरी नहीं. जरूरी नहीं मतलब? मतलब यह सचें, कि जब इनसान को दिल का दौरा पड़ता है, तब उसका शरी ठंडा हो जाता है, उससे पसीना आने लगता है, उससे सास लेने में तकलीफ होती है, लेकिन उसके हाथ पर इस तरह का निशान नहीं आता है. आएए, दिखाता हूँ. यह देखो. इसके हाथ हले तो सोजे हुए लगते है, हाँ, हाथ हुजा हुआ और यह निशान, किसी इंजेक्शन का निशान लगता है, इंजेक्शन का ही निशान है, सर लेकिन यूवी किसी चीज का इंजेक्शन नहीं लेते थे, लेकिन कल ली आता है, और हो सकता है यूवी को जो दिल क जो पावे फैन होगी सर जो यूवी को दूंकी बार एक ख़त पिछा करती थी अरपिता जी घर में यूवी की जितनी भी चिठ्थिया हैं जो इसके फैंस ने लिखिया है उस सब आमें चाहिए सर लेकिन यूवी को तो हजारों चिठ्थिया आती थी और कोई फैन यूवी को क्यों मानना चाहेगा अब इसका जवाब तो उन उन चिठ्थियों में मिलेगा तुम यूवी की पब्लिसिटी का काम देखती हो ने जी हाँ और कोई चिठ्थी बागी तो नहीं नहीं सर यूवी सर के फैन्स के जितनी भी चिठ्थियां घर पे थी हम सारी ले आए हैं हुँँ यह तो गह रही हैं कि सारी चिट्टियां यहीं पर है तो इसका मतलब वो चिट्टी भी इन ही चिट्टियों में होंगी जिसके वारे में मान्यत्य बता रही थी वो धमकी बरी चिट्टी देखो ज़रा सर्फ, सरी चिट्टी देखिए इसमें लिखा है प्यारे यूवी तुम्हारी जिंदगी में बहुत भीड भाड है मक्यों की तरह सेकड़ों लोग तुम्हारे आस पास मन्राना चाहते हैं इस भीड में मैं कहीं खो गई हूँ मेरी तरफ देखने के भी फुर्सत नहीं है तुम्हें यह चिट्टी नहीं है मेरी चेताव नहीं समझने अगर तुमने अपने दिल में मुझे कोई जगह नहीं दी जिसकी मैं हकदार हूँ तो अन्जाम बहुत बुरा होगा तुम्हारी जानलेवा जानेमन अरे बाप्रे इतनी खतरनाक फैन नाम की जगह लिखती है जानलेवा जानेमन जरूर यह वही चिट्थी है जिसकी वज़े से यूवी का खून हुआ है वही चिट्थी है सर, खून से लिखी हो जिट्थी खून से? क्या लिखाया? बहुत समझाया तुम्हे मगर तुम्हे शायद प्यार की भाषा समझ नहीं आती इसलिए अब शायद किसी दूसरी भाषा में समझाना पड़ेगा पंद्रा तारीक को तुम्हारी फिल्म के प्रेमियर है और आत तुम कभी नहीं भूलोगे यूवी तुम्हारी जान लेवा जाने मने ओ मैगॉड मतलब इसी चिट्थी के वजे से उसन यूवी सब प्रीमियर में जाने से कत्रा रहे थे यूवी ने बताया था तुम लोगों इन चिट्थियों के बारे में हाँ सर वो बहुत परिशान थे चिट्थी को लेकर इसलिए उन्होंने प्रीमियर पे जाना भी कैंसल कर दिया लेकिन जब प्रड्यूसर ने रिक्वेस्ट करी कि कि मीडिया बात बड़ा चड़ा कर बोलेगी फिल्म की ओपनी में नुकसान होगा तब वो गए किस पर शक है तुम्हें कौन लिख सकता ऐसी चिट्थियां कौन करेगा ये नहीं सर एक्चली यूवी सब भी इस बात से परिशान थे कि ये उनका पागल फैन आखिर है कौन? जानलेवा जानेमन जरूरिष जानलेवा जानेमन ने पहले से प्लान करके रखा था कि प्रीमियर की रात को यूवी को कतम करने का सुर पर तो एक बात साफ है ये जो कोई भी है वो प्रेमियर की रात वहां मौजूद था किसी न किसी कैमरा ने तो कैद करके रखाई होगा इस जानलेवा जानेमन को जानलेवा निए, एक मिद्ध पॉस करूड यहांपर यूवी गिरिगा, यहांपर उसकी मौध होगी सरफ रिवाइन करू वास, अब यहां से प्ले करो, ज्यान से देखना यह देखो, इस लड़की को देखो, यह लाल रेनकोट वाली लड़की, देखो कैसे आगे-ागे आ रहे हैं लोगों को आटाते हुए, यह वे की तरह, पॉस करो, रिवाइन करो और फिरसे प्ले करो, स्लोव मोशिन में, पॉस करो, देखा, यूवी उस लड़की को देख के काफी चोंका, कहीं वो उसे पहले से तो नहीं जानता था, इस लड़की का चेहरा अच्छी तरह से दिखना चाहिए, है कोनी यह लड़की ज़रा, देखते हैं आगे, शायद उसका चेहरा अच्छी तरह से अमें दिखे है, चलो पॉरवी आगे चलो, पॉस करो, यहां, अगे उससे चेहरे पर जूम करो, करो मैगनिफाय करो, पता नहीं कोन है से, रात के वक्त काला चश्मा भी लगा रखा है उसने, वही तो, कौन हो सकती है यह लड़की, ज़र आप लोग इदर आईए, इस लड़की को गौर से देखिए, अच्छी तरसे, देखिए, क्या आपने इस लड़की को पहले कभी देखा है, अगर देखा है तो कहा देखा है, आप लोग जानती है इसे, अच्छी तरसे देखू. है ज़र, पहले इस लड़की को कभी नहीं देखा? हमने वे नीदेखा, साथ. यहनके तुमने? नई, सार, पत्था, नी कौन है? आखिर, है कौन है लड़की? है कौन है? किस्सी को तो पता होगा इस लड़की के बारे में, कोई तो जानता होगा इसे. पंद उन होगा. यहाँ मुसीबत हैं? भून होगा होगा? तूपजी, यूवी उस लाल रेंगोट वाली लड़की को देख के जिस तरह से चौका मुझे लगता है के वो जान पैचान की है, जिसे वो अच्छी तरह से जानता है अज़ खुनी कोई दूर का नहीं, आसपास काई गए उन लोगों में जो यूवी के काफी करीब है पूर्वी, ज़रा दूसरे कैम्मिला का फोटेज दिखाना सर्व सलो मोशन में करो उसे ज़रा एक विए पॉस करो कि देखा, जब लड़की ने यूवी को पैन दिया, तो यूवी ने कैसे अपना हाथ पीछे कीजिए? हाँ और यूवी के चेहरे पे तोड़ा दर्थ ही है जैसे पैन उसे चुप गया सर्वी के हाथ पे जो ये निशान है करी इस पैन से तो नहीं हुआ है हम जिसे हम लोग इंजेक्शन समझ रहते है वो ये पैन था इस पैन पर ज़रूर कुछ लगा होगा जिसकी वज़े से यूवी का हाथ सूच गया और रवसे दिल का दोरा पड़ गया ठीक है रो देर उस यूवी को दिल का दोरा क्यों पड़ा ये आखिर पता लगा ये दिया सालोग है क्या वालता सामके साथ अब ज़रा हमें भी बता दीजिया नोलन प्राय उकसाइट की वज़से नोलन प्राय उकसाइट? ये क्या है? ये एक ऐसी दवाई है जिसे अगर अच्छे खासे तंदृुस्त इंसाम को भी दे दिया जाए यहाँ, बिल्कुल. विनिक, क्यों है, सर्थ? इस लड़की का पोस्टर सारे शायर में लगवा दो. जॉब इस गंड़े के अंदर यह लड़की ब्यूरो में होनी चाहिए. यह लोगे. अंधियों दिखना नहीं क्या? सौरी. सौरी बॉलने से क्या होता है? सारी सब्सी कंदी करती मेरी. बट्रमीज लड़के, मदद भी नहीं करती. हलो? CID? जी मैं शानती बॉल रही हैं सुंदर नगर से. वह आपको पोस्टर वाली लड़की के बारे में कुछ बताना था. जी हा, मैं जानती हो कहां रहती है. कुछ वहान जूँ वहाता है с करतक्त, तब रहत...' बग्रमीजायओ oh झाहां रहाख trad में का रहाए? कुछ ज़र कहां अचे था लोहां, मुछ शुछ बशला स्याया. झाल प्रमीजादी में कहां? कुछ वहाहां पर रहाए? वहा जाए– आप जा सकते हैं, थैंक्यू. सर्थ, उस लड़की का नाम शाहिद मल्लिका, यह देखिए, लेटर पेडविसका नाम. मल्लिका? यूवी को खोन भरी चिट्थी, ठीक ऐसे ही पेपरपे लिखी गई थी. मतबसर यह खोन भरी चिट्थी मल्लिका नहीं लिखी थी. हाँ, और उसने चिट्थी में लिखी गई धमकी को सच कर देखा, यूवी को मार डाला. सर, मुझे अंदर दो बैग्स मिलें, जिन में इस लड़की ने अपना सारा सामान पैक कर दिया था. शायद घर चोड़कर कहीं जा रही थी. सरूर अपना बोरिया बिस तरह बांद के कहीं भागने की प्लानिंग कर रही होगी. अपना सामान ऐसे छोड़के चली कहां गए. सरूर कुछ तो… अटो. खून. ताजा, सरूर हमारे आने से थोड़ी ही देर पहले यहां कुछ हुआ है. सर, कहीं है खून? मलिका का तो नहीं? इस मलिका को कहीं कुछ वो तो नहीं गया. सर, मैंने रेलवे स्टेशन, एरपॉर्ट और सारे चेकनाको पर खबर विजवा दी. मलिका शहर छोड़के नहीं जा सकते है. उसके घर पर नदर कौन डख रहा? निकले, सर्वा. अगर वो अगर आपना सामान लेने वापस आती है तो पकड़ी जाएगे. और अगर मैं खुद आप सब के सामने आ जाओं तो… एसबी सर्व मुझे गेरफतार कर ली छेए. मैं यहां अजुरम करगूल करने आया हूँ और मैं उमीद करती हूँ कि मेरे सच्छे विवार के लिए आप मुझे फांसी के फंदे से बचा लेंगे. हाँ सर, यूवी का खुन मैंने किया है और इस बात का मुझे कोई भी अफसोस नही है. क्यो मारा तुमने यूवी को? जो उसने मीरे साथ किया है, अगर किसी और के साथ भी किया होता तो वो भी उसे मार ढालती. ऐसा क्या किया उसने तुमारे साथ? दो साल से प्यार का जूठान डाटक करता था. शादी का वादा भी किया था मुझसे. लेकिन एक दे, एक दिन आचानक, ऐसा बरताफ करने लगा, जैसे मुझे जानता तक नहीं. दो साल से यूवी तुमारे साथ प्यार करता था? लेकिन देड़ साल पहले दो यूवी ने अरपिता के साथ चादी की. वह इसलिए, क्योंकि ये शादी उसके करियर के लिए जरूरी थी. उसने मुझसे वादा किया था, क्यों अरपिता को छोड़कर मुझसे शादी करेगा. उसने अपना वादा नहीं निभाया, तुमने उसे मार डाला? हाँ. यही वो पिन है, जिसे यूवी का खून हुआ है. पटन दबाते ही, जहरीली पिन बाहर निकली. और यूवी को हमेशा हमेशा के लिए मौत की नीन सुला गई. तुरा मैं भी थो देखू? सर, केस खतम पैसा आजम, सारे खुनी अगर मलिका की तरफ शरीफ बन जाये, तो हमें तो पसीना बहाना ही नहीं बढ़ेगा. नहीं फेड़ी, केस खतम नहीं केस अभी भी जिन्दा है. यह मलिका जूड बोल रही है, जूड बोल रही है मलिका. आपको शक है सार? बिल्कुल शक है पुर्वी. मंदिका के हाथ देखे हैं? उसके हाथों पर कैसे छाले पड़े हैं? उसके नाकुन देखे? ऐसे हाथ, ऐसे उंगलियां सिर्फ नौकरानियों की होती है, हाउजमेर की जो कर में काम करते हैं. कहाँ सर, अमीर घरों की लड़कियों की उंगलियां ऐसी नहीं होती है. और मलिका की घर को देख के लगता है कि वो काफी रईस खानदान से है. वही थो, बस एक ही तरीका है पता लगाने का कि मलिका कितना सच बोल रही है. उर्वी. सर्थ. तुम क्या करने वाली हूँ? तुम से कुछ सवाल पूछने, उसका ठीक ठीक जवाब देना. अब क्या सवाल पूछना है? मैं अपने जरूम कबूल कर चुकी हूँ. हादालत ले जाकर जेल बिजवा दो मुझे. जेल बेजने से पहले जो सवाल होते हैं, बस वही करने है. ठीक है, पूछे. यूवी का खून किसने किया? मैंने कहा ना, यूवी का खून मैंने किया है. कैसे? उसी पेन के जरीए, जो बाहर आफिसर दे लिया है. कौनसी दुकान से खड़ीदा था ओपेन तुमने? जी, वो दुकान? दुकान से नहीं खड़ीदा था? किसी ने बनाया था ओपेन तुम्हारे लिए? हाँ, वो मेरी सहेली ने. सहेली का नाम? जी, वो मैं आपको नहीं बता सकती. तरसल मैं उसे किसी मुसीबत में नहीं देखना चाहती और वो पेंट भी उसने मेरी कहने पर बनाया था तुम्हारा नाम? मलीका कौन सा सिनिमागर पसंदे तुम्हें? क्या? इस सवाल का खून से क्या लेना देना? जब आप दो मान प्रकाश मान प्रकाश वही जो बापु बजार के पास है इतनी अमीर ओरत ऐसे सिनिमागर में जाती है फिल्में देखने? दरसल मल्टिप्लेक्स में फिल्म देखना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं तुम्हारे माबाप का नाम क्या है? मंत्रा और सूरज सूरज दो दिन पहले कहा थी तुम? चूना बट्टी कैसे गई? ट्रेन से क्यों? गार्ड राइवर ले गया था, क्या? जी, वो… कौन्से स्टेशन से ट्रेन ली? डॉक्याड से तुम तो अम्बबाडी में रहती हो ना? डॉक्याड और चूना बट्टी के बीच में तो यह कहीं भी नहीं पड़ता? जी? कौन्से स्कूल में पड़ी थे? जम वीर बाली का विद्या ले अपको शक्क सही निकला सर सोच-सोच के जवाब दे रही है जूट बोल रही है मगर गलती से कुछ जवाब सच भी दे बैठी है यह डॉक्याड स्टेशन के इलाके में रहती है इसके स्कूल का नाम जम से शुरू हो था तो डॉक्याड स्टेशन के इलाके के आसपास पूछ साच करो अब तक तो इसने सिर्फ आधा ही सच बताया है अब आधा सच हम डूड निकालेंगे यह भाई साब बेस लड़की को पहचानते है क्या नहीं देखा है भौक्ड़ तक रहा तक रहा है अ प्रौक्याए मुड्पडया यह थाग ईदWhat ट्र दुक्क व्लीं भौक्वम प्रौक्या यह थाख फुड्या यह विर समेख किसमता चला नहीं सर इस मलीका को तो कोई भी नहीं पहें चालता मलीका मुझे तो लगता है यह नाम ही नहीं है एक्स्चुज में एक्सटेको जड़ा यह फोटो देखी हम लोग CID से हैं जी इस लड़की को देखा है यहां पर यह तो कुष्पा है आप इसे क्यों डून रहे हो पुछ लोचा के एक है इसने अहां यह लड़की कहा रहती है मलूब आपको हां यह तो यहां रहती है आओ आ आपको दिखाती हों गर तो खुला यह मुश्पा ओ पुछपा ऐसे घर खुला चलुक के कहां चली गई है अ क्या टलाशई है महले कुछट कि लेरे अगर आप चाहें तो यहां पर खड़े रहे के देख सेती हैं पुछपा के घर के तलाशी हरै साप इस इस गर इस जोप कर दो दो प्रेंग 5 चार्म अंग हो थे अ को अ कर दो घर यो होलत कैता इना हैC पुष्पा यहां पर अकेल नहीं रहती थी या उसके साथ कोई और भी रहता था साब, यहां पर अपने अंधे माबब के साथ रहती थी अंधे माबब की साथ? कान है वो? अज दो पर में इक आदमी आया था वहीं उनको अपने साथ ले के चला गया गया गौन थो अजया पता नहीं मैंने पहले कभी उसको देखा ने उनका दूर करिश्टार कोई होगा अच्छा काहा लेके जा रहा था हूने कुछ बता हैं? बता नहीं साब, मैंने भी पूछा नहीं अच्छा ये बताओ के इस पुष्पा का पिछले कुछ दिनों में बरताव कैसा था मेरा मतलब है वो डरी वी थी, परेशान थी किसी बात को लेके नहीं नहीं, वो तो काफी खुश थी खुश? किस बात को लेकर इतना खुश थी हो? वो बोल रही थी कि वो अपने अंधे माबब के आखों का उप्रेशन कराएगी जिससे उनकी आखों की रोशनी जल्दी से वापस आ जाएगी तो ये बात है मैंने उसको पूछा भी कि इतने सारे पैसे तुम्हारे पास कैसे आएगे लेकिन उसने कुछ कहा ने बोले कि जब मिलेगा तब बताऊंगी तो पिस जरूर पुश्पा के माबाब को ही याद में लेकर गया जब पुश्पा को इतने सारे पैसे दे रहा है कब तक जूट बोलोगी पुश्पा सच क्या है अमें बता क्यों नहीं देती देखो पुश्पा तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं जो भी बात हैं हमें साफ साफ बता पुश्पा पुष्पा, पुष्पा? इससे क्या हो क्या? पुष्पा? पुष्पा, पुष्पा, पोच में हो. कुण? इसके पेट से इतना सारा कुण के रिसे मेरे? पुर्मिष, क्या होगा? यह बेटे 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 बेवश होगी और अभी अभी मैंने देखा कि इस ते इतना बना जखम चुपा कर रख है माय काड पुर्मी बिनीद इसे अउस्पिटल लेके जाख चल दी हाँ सर अब समझ गया है इसके धर पे खून के पूंदे कहा से आए किसी ने सक्मे कर दियाता है सर ये केश तो और भी लजगिया है अब पुष्पा के माव आपको भी किसने किर्नाप करके रखा हूँगा है सरूर को येखी आगने इन सब के पीछे तो पुष्पा को कट पुदली की तरह ना चा रहा है और ये आद में कोई करीब काई है जो पुष्पा और यूवी दोनों को जानता है जिसने सोचा होगा क्यों ना पुष्पा का इस्तेमाल करके यूवी को रास्ते सठा दे है एक गृश्पा के निस ठीजर पुष्पाद कुस खर में काम करती थी है सरूर हो नीमें से कोई है कि अ कि पुष्पा उस्पिटल में है क्या हूआ है उसे मुझे उसके पास ले चले साब हम ले चेल जेंगे आपको उसके पास पहले में उन लोगों के नाम बताई जिनके घर में पुष्पा काम करती थी पुष्पा? पुष्पा वो गोसले, कदम तो ये वहाँ भी काम करती थी अब समझ वाया किस के पिछे है को साहब, हाब लोग काम? हम लोग CID से हैं CID? मगर मेम साहब तो घर पे नहीं है अच्छा, जरांदर जा के देगो सर्थ हमरा लाम भोलू है साहब हम कबो जूट नहीं बोलते अच्छा, बलू यह बताओ के तुम्हारी मेम साहब गही कहा है वो तो हम आपको नहीं बता सकते मैं? हाँ? सरंदर नहीं है वेका साहब, हमने कहा दाना कि मेम साहब घर में नहीं है हम जूट नहीं बोलते हैं साहब तुम्हारी मेम साहब तुम्हें बता के नहीं गई कि वो कहा गई है पता तो है लेकिन मेम साहब बताने से मना कर गई है अच्छा यह मेम साहब ने कहा क्या था? मेम साहब ने कहा था कि वो पन्वेल वाले फाम आउस पे जा रही है लेकिन यह बात कि एडिको बिलकुल नहीं बताना ओओ चुल अची बात है मत बताना कोई बात ने पन्वेल के फामा उसका अडर्स पता सकते हो ना वो बताने से तो बना नहीं क्या होगा हाँ वो तो बता सकते हैं बंगला नंबर 35 SFC कि इंकलू पन्वेल हुँ थैंक यू सो मच भूलू भीया यह सच बोलने की आदत कभी मठ चोड़ना हैं तबी ने चोड़ें क्यों है प्रवान के लिए वह हमारी बेटी के बाद ले जाई है तुम्हारी बेटी से मिलाना थोड़ा मुश्किल है क्यों मुश्किल है कहा है हमारे पुष्पा तुम्हारी पुष्पा तुम्हारी पुष्पा जेल में है यह जेल में नहीं नहीं तुम जूट बोल नहीं हो अरे मेर किया है उसने, सुपर स्टार यूवी का खौन किया है नहीं, नहीं, ये सच नहीं है, तुम जूट बोल रही हो माना कि मैं जूट बोल रही हूँ लेकिन बहुत जल्द कानुन इस बात को सच मान लेगा और तुम्हारी बेटी चट जाएगी फासी पे नहीं, तुम ऐसा नहीं कर तकती मेरे बेटी को मत पासाओ मत पासाओ मेरे बेटी का बेटी तो तुम्हारी फर्स चुकी है लेकिन फिक्र मत करो फासी पे चड़ने के बाद सीधे वो तुम ही दोनों के पास आएगी क्या मतलब मतलब ये कि अब तो तुम दोनों का खयाल रखने के लिए कोई भी नहीं तो मेरे दिमाग में ये खयाल आया कि क्यों न तुम दोनों को भगवान के पास पहुचा दिया जाए देखो, तुम ऐसा नहीं कर सकती तुम्हें अपने पापों की ये दिन बहुत बुड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी अंकर जी प्लीज मरते वक्त इस तरह की बाते मत कीजे भगवान का नाम लीजे, भगवान का तभी तो आपको मोख्ष की प्राप्ती होगी हाहाहा मोख्ष तो आप तुम दोनों को मिलेगा स्रीयाडी की आश्र में चलने की तैयारी करो में में छोड़ अबे छोड़ छोड़, छोड़, छोड़ छोड़ दू़ यह ले अरो मही को लो तुम गबराई यह मतंब CID से है आप ठीक तो है ना हाँ मेटे ठीक है तुम कहाँ तुम कैसी हो अरूब यह टू़ लड़ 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 वाई नीचे! यह कोई फिल्म नहीं है, Sniha, कि तुम एक के बाद एक खून करती रो, और कानून दुमारा कुछ ना भिगार सेके, समझी? दोका दिया यूवी ने मुझे, बहुत बड़ा दोका, और दोकी की एक ही सजा होती है, मौत. तुम कौन होती हो किसी को मौत की सजा देने वाली? तो क्या करूँ? अदालत जा नहीं सकती? तो मैंने सुचा क्यों ना इंसाफ का बीड़ा मैं खुद उठा लो? कैसा इंसाफ? अपने साथ हुए अन्याई का इंसाफ. अखों में हजारों सपने लेकर आई थे इस शहर में हिरोईन बनने के लिए. मगर यूवी ने उन सारे सपनों को चकना चूर कर दिया. और उसी बदले की भापना मुझे ताकत दी. यूवी की जान लेने की ताकत. यूवी ने तुमसे वादा किया था कि वो तुम्हे हिरोईन बनाएगा? उसने मुझ से नहीं. नजाने कितनी मासूम लड्कियों से वादा किया. और उने हिरोईन बनाना तदूर. एक छोटा मुटा रोल तक नहीं दे सका. मगर तुम्हे तो यूवी ने अपनी सेक्रेटरी बना लिया था. क्यों? वो तो मैने उसको धंकी दी थी. कि या तो वो मुझे अपनी सेक्रेटरी बना ले? वरना मैं मेडिया में जाके उसका भांडा भोड़ दूगी. और उसके सेकेर्टरी बनने के बाद तुम उसके करीब आकर उसके मौत की प्लानिंग करने लगी हाँ हाँ इस्तमाल किया मैंने पुष्पा का इस काम के लिए ताकि वो इस जुन को कबूल कर ले और वादा किया मैंने उसे कि जिन्दिगी भर मैं उसकी माबाब की देख भाल करूँगे मगर यूवी की मौत के बाद वो डर गई और तुमारे प्लान से बाहर निकलना चाहती थी हाँ इसलिए तो उसकी माबाब को मैंने किद्नैप किया और उस पर दबाब दाला कि वो इस जुन को कबूल करे बहुत लंबी प्लानिंग के थी पर क्या फाइदा हुआ पकड़ी गई ना पकड़ी गई तो क्या हुआ पर उन हजारों मासुम लड़कियों के जिंदिया तो बच गई जो आने वाले भविशे में उस यूवी की जा अपनाया वो भी गलत था कानून की मदद ले सकती थी तो पर नहीं है कानून को अपने हाथ में लेने की और खून करने की एक ही सजा है फासी पर भý कुछ में एक हथाथ जो आसे समस्थे जाता है में हम जाता हते है तो खास्माझा यंशाब कर अल्सक में अल्सके कानून को बचल